भारत-इंग्लैंड के सेमीफाइनल में इस्तेमाल होगा 250 मिनट वाला रूल। जानिए क्या है ये हम आपको बताने वाले हैं। आईसीसी ने भारत-इंग्लैंड सेमीफाइनल के लिए कोई रिजर्व डे तो नहीं रखा, लेकिन इसके लिए उसने 250 मिनट का रूल बनाया है, जिसके तहत अगर मैच अपने तय समय से लेकर अगले तीन घंटे तक शुरू नहीं हो पाता है तो इसके बाद 250 मिनट का रूल लागू होगा। मतलब इसके बाद अगले 250 मिनट यानी कि चार घंटे 10 मिनट के अंदर मैच खत्म करने की कोशिश की जाएगी। भारतीय समय के मुताबिक मैच के शुरू होने का आखिरी समय रात एक बजकर चौवालीस मिनट होगा। अगर बारिश की वजह से तब भी मैच शुरू नहीं हो पाया तो इसे रद्द कर दिया जाएगा और टीम इंडिया फाइनल में पहुंच जाएगी, क्योंकि सुपर आठ की रैंकिंग में वो टॉप पर थी। अब बात कर लेते हैं मौसम की। मौसम वेबसाइट की माने तो मैच के दौरान गयाना में बादल बरसने तय है, बारिश की आशंका नब्बे फीसदी है। लेकिन अच्छी बात यह है कि गयाना का मौसम पिछले चौबीस घंटों में काफ़ी बदला है। गयाना में पिछले कुछ घंटों से बारिश नहीं हुई है। वैसे अगर बारिश हुई भी तो मैच शुरू कराने के इंतजाम बेहतरीन है। गयाना के मैदान का ड्रेनेज सिस्टम काफ़ी शानदार है। गयाना में पिछले तीन दिनों में बारिश हो रही थी, लेकिन इसके बावजूद बुधवार को टीम इंडिया ने प्रैक्टिस की क्योंकि मैदान सूखा था। साफ है, अगर मौसम ने साथ दिया तो करोड़ों फैंस क्रिकेट भारत-इंग्लैंड का सेमीफाइनल मैच देख पाएंगे। तो आप कमेंट करके बताइए, क्या आज बारिश मौसम, क्या आज बारिश जो है मैच बिगाड़ेगी या फिर नहीं।